brij's Rasoi में आपका स्वागत है। आज मैं suji aur iauki का बहुत ही healthy और टेस्टी नाश्ता की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। तो उम्मीद है आपको ये नाश्ता बहुत ही पसंद आएगा। अगर पसंद आए तो प्लीज़ साइड के साथ लाइक कर दीजिए। और इसको बनाना बहुत ही आसान है। तो suji aur iauki ka nasta बनाना शुरू करते हैं। नाश्ता के लिए मैंने ले लिया है सूजी तीन कप। हम सूजी मोटी वाली यूज़ किए हैं, चाहे तो हम इसमें बारीक सूजी का भी यूज़ कर सकते हैं। सूजी को हम मिक्सिंग बाउल में डाल देंगे और दो बड़ा चम्मच इसमें बारीक कटा हुआ प्याज ऐड करेंगे और आधा चम्मच इसमें काली मिर्च पाउडर डालेंगे, आधा चम्मच इसमें लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे और एक हरी मिर्च बारीक कटी हुई डालेंगे। ग्रेट किया हुआ अदरक एक चम्मच डालेंगे। हम अदरक का पेस्ट भी यूज़ कर सकते हैं। फ्रेश हरा धनिया की पत्ती बारीक कटी हुई डाल देंगे, इससे इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। और एक कप ग्रेट किया हुआ लौकी डालेंगे। हम लौकी के जगह कोई भी अपने मनपसंद सब्जी का यूज़ कर सकते हैं, लेकिन आज मैं इसको सूजी के साथ बना रही हूँ। लौकी को बहुत ही टेस्टी लगता है। और इसे मिक्स कर लेंगे। उसके बाद हम इसमें नमक डालेंगे। नमक और मिर्च हम अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग लेंगे और इसे अच्छी तरह से मिला लेंगे। अगर बच्चों को खाना है तो मिर्च कम डालें। इसे अच्छी तरह से मिला लेंगे। उसके बाद इसमें हम दही डालेंगे। हम इसमें दो कप दही का यूज़ किए हैं। हम दही से घोल तैयार करेंगे। हमें जितना यूज़ होगा उतना ही हम दही डालेंगे। हमें गाढ़ा घोल तैयार करना है। हमें जितना ज़रूरत है उतना ही हम दही लेंगे। तो दो कप दही में अच्छा गाढ़ा घोल तैयार हो जाएगा। अगर ज़्यादा घोल गाढ़ा है और सूजी ज़्यादा दही सोख लिया है तो इसमें हम थोड़ा सा पानी भी ऐड कर सकते हैं और इसे अच्छा तरह से मिला लेंगे। चाहे तो इसको हम तुरंत घोल करके तुरंत नाश्ता बनाकर तैयार कर सकते हैं, लेकिन इसे हम 25 से 30 मिनट के लिए ढककर छोड़ देंगे। तो इस तरह से मिक्स हो गया है, 25-30 मिनट के लिए छोड़ देंगे। उसके बाद 25-30 मिनट के बाद इसको थोड़ा सा मिला लेंगे। अगर गाढ़ा है तो इसमें थोड़ा सा पानी डाल लेंगे। अब गैस ऑन करेंगे और पैन चढ़ा देंगे। पैन गर्म हो जाए तो एक चम्मच रिफाइंड ऑयल डालेंगे और चम्मच से बैटर को डाल देंगे और इसे अच्छा तरह से फैला लेंगे। राउंड शेप में टिकिया का जैसा इसको हम बना लेंगे और जब नीचे थोड़ा क्रिस्प हो जाए, ब्राउन हो जाए, तब इसे हम पलट लेंगे। तो उलट पुलट के इस तरह से हम सेक लेंगे। इसे हम चाहे तो ज़्यादा तेल में भी फ्राई कर सकते हैं और गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे। और ये अच्छा तरह से सेक चुका है, अब हम इसे निकाल लेंगे। सारे बैटर को हम इसी तरह से तैयार कर लेंगे। थोड़ा सा ऑयल डालेंगे और इस तरह से बैटर को डाल देंगे। पैनकेक का जैसा इसको हम डाल देंगे बैटर को और इस तरह से उलट पुलट करके सेक लेंगे।
और ये गर्मा गर्म नाश्ता बन करके तैयार है। अब हम इसे अपने मनपसंद चटनी के साथ सर्व करेंगे। तो मैं इसे टोमेटो सॉस के साथ सर्व की हूँ और काजू और हरी धनिया की पत्ती की चटनी के साथ सर्व की हूँ। अगर काजू और हरी धनिया की पत्ती की चटनी की रेसिपी आपको देखनी है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक दे दी हूँ, प्लीज़ आप वहाँ से देख सकते हैं। तो आज का ये नाश्ता का रेसिपी आपको कैसा लगा प्लीज़ लाइक कर दीजिए, शेयर कीजिए और मेरे ऐसे आने वाले रेसिपी के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.